गेंद्री मंत्री कपिल सिब्बल ने आतंगवादियों की रिहाई के मसले पर नरेंद्र मोदी से सीधे सवाल पूछा हैं कि वे चुप क्यों हैं और ये भी कहा कि सवाल का जवाब नरेंद्र मोदी को देना ही होगा दुख तो इस बात का है कि उस ऐसे राजनीति की दल है जिनकी आज तक चुपी रही है इसमाद में और ये मैं समझता हूँ एक गलत मेसिज जाता है कहीं तो टेररिजम के नाम पे फेक इंकाउंटर होते हैं और दूसरी जगा टेररिस्ट को रिहा किया जाता है मैं समझता हूँ कि सोच में कुछ खोट जरूर है जो राजनीतिक दल और जो सरकार टेरर के खिलाफ है उनको सभी टेररिस्ट के खिलाफ होना चाहिए और आवाद उठानी चाहिए और मैं आज नरेंदर मोदीची से पूछता हूँ और उनसे सवाल करता हूँ आप चुप क्यों है दरसल तमिलाडू सरकार ने राजीव गांधी की हत्या में शामिल आतंगवादियों को रिहा करने का फैसला किया है और इस मसले पर नरेंदर मोदी ने चुप्पी साद रखी है बीजेपी ने भी अपना रुख अभी तक सपस्ट नहीं किया है गोर तलब है कि नरेंदर मोदी के तमिलाडू सरकार की मुख्या जैललिता से अच्छे संबंध है और शायद वैसी लिए कुछ भी कहने से बच रहे हैं